सो हेलो दोस्तों कैसे हो आप सबी लोग आज की इस वीडियो में मेरे पास H50 Fusion आने वाला है जिसे मैंने Flipkart के थुरू order किया था क्योंकि Flipkart में open box delivery मिलती है तो जैसे smartphone आया तो जो भाहिया आये थे उन्होंने अन्बोक्स कर दिया था आला कि वो चावी कोलने वाले था मैंने उनको cutter दिया ताकि नीट अन्बोक्सिंग और रूम पर लाके वापस पेक कर लिया तो इस टाप को कुछ बॉक्स देखने को मिलता है सबसे पहले box को open कर लेते हैं मोटोला के जो सिगनेचर डिजाइन देखने को मिल जाता है एक दम ब्राउन कलर का पेपर पेकेजिंग मिल जाती है दमें मोटो एच 50 फ्यूजन लिखा है साइड में प्लास्टिक फ्री पेकेजिंग लिखा है हेलो मोटो की ब्रैंडिंग है और कुछ specs भी लिखी भी है, तो भीना कि इस देरी के unboxing कर लेते हैं, तो देखो दोस्तों, जैसे unbox करते हैं, तो सबसे उपर smartphone मिल जाता है, हाला कि जो cover वाला box है, जो दुसरा पाट है, box के उसी में ही है, जहाँ पर एक cover मिलता है, कुछ user manual मिल जाएगी, और ejector tool भी वहीं पर मिलने वाला है, इस बार जो cover मिलता है, वो थोड़ा सा unique देखने को मिलता है, मेरे पास जो variant है, वो hot pink वाला है, तो cover भी थोड़ा बहुत hot pink है, cover के side में कुछ भी नहीं मिलता है, जिसके वज़े से smartphone यूज करते वक्ते हैं, एकदम bezel-less वाला feel आता है, जो कि मैं आगे बताऊंगा, वाई कि देखो जो दूसरा box है, महाँ पर सबसे उपर smartphone देखने को मिल जाएगा, नीचे 68W का charger मिलता है, और cable मिल जाएगी, अभी देखो box को side में रख लेते हैं, सब्ते पहले बात कर लेते हैं, smartphone को on कर लेते हैं, on जब त vegan leather को use किया है, और vegan leather का design है, वो थोड़ा सा different है, और सबसे चीबत क्या लेगी ने, जहसे smartphone आया, मेरे पास hot pink वाला variant है, वहाँ से खुसबू आ रही थी, मैंने 2-3 बार check भी किया, cross check भी किया, back में dual camera वाला design मिल जाता है, जो को side panel में, उपर के side dolbet mouse की branding है, microphone port मिल जाता है, right side में volume rocker और power button मिलता है, उसके साथ साथ एक microphone port यहाँ पर भी मिलता है, left side और plane मिल जाती है, नीचे की side में SIM tray मिल जाती है, जहाँ पर आप सिर्फ दो ही SIM को use कर पाएंगे, यहाँ पर कोई भी hybrid SIM slot नहीं मिलता है, उसके साथ साथ type C वाला port मिल जायागा, microphone port दिया गया है, औ मैंने अल्मोस 4-5 मिनिट तक पानी में smartphone को रखा था, कोई भी दिकत नहीं आई, और सबसे चीबाश जैसे smartphone इन हेंड आता है, वेसे बहुत ज़्याद लाइट वेट फील होता है, जो कि मुझे एक बहुत अच्छा feature लगा, मतलब एक premium experience के साथ आता है, अगर आपका budget इंट इस और के आसपास है, तो आप इसे एक बार जरू कंसिडर कर सकते हैं, भाई कि इसके जो detailed review है, मैं सोच रहा हूँ, unfiltered वाले चैनल पे लेकर आऊँ, देखो अभी बात करूँ न, performance के तो यहाँ पर Qualcomm की तरफ से Snapdragon 7H Gen 2 वाला प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक maintenance ज़ल का प्रो HDMI में यहाँ पर 60fps का सपोर्ट मिल जाता है, और गेमिंग करते वक्त मुझे कोई भी लेक देखने को नहीं मिले, मैंने यहाँ पर इतने अच्छे से तो टेस्स नहीं किया है, भाई कि पर्फॉमेंस ओकेशी मिलती है, उसके बाद यहाँ पर इस बार बैक में डूल क्यामरा मिलता है, प्राइमरी 50 मेगा पिक्सल का है, सोनी का लीटिया 780C वाला सेंसर है, क्यामरी की क्वालिटी सेगेमेंट में मतलब 22000 के बजेटरिंट के अकॉर्डिंग अच्छी देखने को मिल जाती है, पोट्रेट मोड भी बहुत ही अच्छा मिलता है, और मोटर लगी जो अच्छी देखने को मिलती है, मैंने अभी इत्ते अच्छे से यूज नहीं किया है, भाई कि दोस्तों ये तो था मेरा इनिशियल रिव्यू, मोटो एज 50 फ्यूजन का, इसे मैंने खुद से पर्चेस करा है, फ्लिप कार्ड के थूँ, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसं और बावे दोस्तो